बोलो neeb karori baba महाराज की जय, परम पूज्य सिद्धि माँ की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। मैं डॉक्टर उमेश वाजपेयी उपस्थित हूं आपके समक्ष बाबा महाराज की अद्भुत लीलाओं का वर्णन करने के लिए। मित्रों, आज मैं बाबा महाराज की जो मानव देह लीला है उसी के अगले भाग को अथवा अंतिम भाग को मैं आपके समक्ष प्रस्तुत करने जा रहा हूं। पिछले भाग में हमने आपको बताया कि किस तरीके से बाबा महाराज उत्तराखंड की यात्रा करते करते, उत्तराखंड में विचरण करते करते, मंदिरों की स्थापना करते करते झड़ी लगा दी, धर्म का प्रचार प्रसार करते रहे चारों ओर। अब समय वो आ गया है कि जिस समय हम सब के लिए अगर सोचें तो एक दुख का विषय कि अब प्रभु हमारे वो लीला करने जा रहे हैं जिसने सबको रुला दिया था। क्या है वो? समय है 11 सितंबर 1973 का। इसके कुछ महीने पहले, अर्थात सितंबर से पहले आप मान लें लगभग जुलाई उलाई से, तो जुलाई उलाई के आसपास से ही प्रभु ने अपनी लीलाएं करना शुरू कर दिया। और अपने निकटतम जो लोग थे, जैसे पूर्णानंद तिवारी जी, ये इनके अत्यंत निकटस्थ थे, पूरंदा पूरंदा इनको कहा करते थे और ये साथ ही रहते थे प्रभु के साये की तरह। तो पूरंदा को बाबा महाराज ने सबसे पहले अलग किया और इनसे कहा कि पूरन, अब तू मंदिर नहीं आएगा, हमारा भोजन और प्रसाद जो भी है वो दूसरा कोई लाके रखेगा, तू नहीं आएगा। तो उन्होंने कहा प्रभु ऐसा क्यों? बोले नहीं, अब तुझे हमें दूसरी जगह भेजना है, तेरा ट्रांसफर करना है। तो पूरनदा का कुछ महीने पहले, चार छह महीने पहले, उनको भोवाली में नौकरी पे लगवा दिया और खुद ही जो है डाकघर खुलवा के वहां नौकरी पे लगवा दिया। पूरंदा बड़े दुखी, बेचारे दिन भर रोते, परेशान होते, घर में कहते कि पता नहीं प्रभु को कौन सी हमसे नाराजगी हो गई, क्यों अपने से दूर कर दिया हमको। लेकिन बाबा महाराज न मिलते उनसे और गेट के बाहर से ही उनको वापस कर देते थे, KAINCHI DHAM के बाहर से। पूरंदा बाबा महाराज का जो भी जल और दूध जो भी कुछ था वो दरवाजे पर रख के बेचारे जो है वापस हो जाते थे रोते हुए। सोचो जरा, जो भक्त बाबा महाराज का इतने निकटस्थ रहा हो, जिसको इतना प्यार मिला हो, उसको अचानक से कोई अपने से दूर कर दे कितना कष्ट होता होगा पूरंदा को, लेकिन वो भी नहीं जानते थे कि ये क्या लीलाएं कर रहे हैं। तो पूरंदा को पहले दूर किया और फिर सबसे नाराज होते थे, कहते थे मैं चला जाऊंगा, मैं किसी से बात नहीं करूंगा, मैं किसी से नहीं मिलूंगा, मैं खाली बच्चों से बात करूंगा, मैं बच्चों से मिलूंगा। और सच है भक्तों, उनकी बातें बिल्कुल सत्य हैं। प्रभु आज भी बच्चों से बहुत प्रेम करते हैं। बच्चे बच्चे उनको इतने प्रिय हैं कि अबोध बच्चों के साथ वो आज भी खिलखिला के खेलते हैं, लीलाएं करते हैं और बच्चे भी उनसे खेलते हैं। तो इस तरीके से हम एक दो वीडियो इस पर भी बनाएंगे आपको कि कैसे बच्चों के साथ वो लीलाएं करते हैं। तो बाबा महाराज ये सब लीलाएं करते करते और पूरंदा को उन्होंने अपने से दूर कर दिया, अन्य सेवकों को भी अपने से दूर करते गए। बहुत विचित्र स्थिति थी। और 11 सितंबर का दिन था, ठीक उसके एक दिन पहले बाबा महाराज मंदिर से चले, बोले मुझको वृंदावन जाना है। और वृंदावन चलने के लिए जब निकले तो उनके साथ रवि खन्ना नामक जो व्यक्ति थे वो इस समय बाहर रह रहे हैं विदेश में। रवि खन्ना को नाम भी रवि खन्ना उन्होंने ही दिया था। जैसा कि बताते हैं, मैंने देखा है, पढ़ा है कि शायद वो बाल वगैरह कुछ ऐसे रखते थे राजेश खन्ना की तरह, तो उनका नाम रवि खन्ना प्रभु ने ही दिया था। तो वो उनके साथ थे जो काठगोदाम से ट्रेन के माध्यम से KAINCHI DHAM से उनके साथ आए। बाबा महाराज चले, आगरा में आकर के शर्मा जी के पास, उनका नाम था जगमोहन शर्मा, उनके यहाँ बाबा महाराज जी ने अं-, अपना अंतिम प्रवास किया। धन्य है वो शर्मा जी जिनके यहाँ बाबा महाराज ने अपना मानव देह लीला रहते हुए अंतिम दर्शन उनको दिए और उनके घर में रुके। लेकिन उसी समय बाबा महाराज की तबीयत कुछ बिगड़ी, रास्ते से ही बिगड़ना शुरू हो गई थी। जब कासगंज से आगे ट्रेन चली तो रास्ते से ही उनकी तबीयत बिगड़ना प्रारंभ हो गई थी और रवि खन्ना काफी विचलित हो गए थे देख करके स्थिति कि उनको समस्या हो रही है। तो आगरा में जब वो पहुंचे तो बाबा महाराज से रवि खन्ना ने कहा कि प्रभु हम देखो कोई डॉक्टर लेके आते हैं, और वो डॉक्टर को लिवा के लाए भी, शायद वो हार्ट स्पेशलिस्ट रहा। उसने वो बाबा महाराज के सब लगाया वगाया और सब सारी चीजें उन्होंने निकाल के फेंक दिया और डॉक्टर से कहा कि तू मुझे बचाएगा, अब मुझे जाना है, मुझे अब जाना है, मेरा समय हो गया है, मुझे जाना है। सब लोग ये नहीं समझ पाए क्या कह रहे हैं। और इस तरह कहते हुए डॉक्टर की अनदेखी करते हुए सारी चीजें हटा के, दवा भी नहीं खाई, सारी चीजें हटा के और वहां से वो वृंदावन की तरफ चल दिए।
और इस तरीके से उन्होंने अपने मानव स्वरूप में अपनी लीला को समाप्त किया। 11 सितंबर 1973 को अपने मानव शरीर को त्यागा। लेकिन त्यागते समय एक बात उन्होंने कही कि हमारे अंतिम यात्रा को, हमारे शरीर को कैंची न ले जाया जाए, वृंदावन में ही भगवान कृष्ण की धरा पर इसे स्थापित किया जाए और हमारी अंतिम यात्रा तब तक न उठाई जाए जब तक हमारा परम भक्त पूर्णानंद तिवारी उर्फ पूरंदा न आ जाएं। बाबा महाराज धन्य हैं कि देखो जिस भक्त को उन्होंने अपने से दूर किया और अंतिम समय में उसी भक्त के द्वारा कह रहे हैं प्रभु कि जब तक वो ना आ जाए हमको उठने न दिया जाए। मुझे तो कह करके ही आंसू आ रहे हैं, बता करके मेरा मन भारी हो रहा है। कैसी कृपा है लीलाधर की, एक तरफ तो उसको दूर कर दिया चार छह महीने के लिए और दूसरी तरफ कह रहे हैं कि नहीं, लेकिन लीला थी उनकी। शायद पूर्णानंद तिवारी को अपने से दूर न करते तो पूर्णानंद तिवारी उनसे अपने को अलग न कर पाते। यही लीला रही होगी प्रभु की कि मोह माया को कम किया जाए। शरीर त्याग चुके हैं प्रभु, समाधिस्थ अवस्था में लेटे हुए हैं, इंतजार हो रहा है कि अब इनका अंतिम दर्शन के लिए और अंतिम यात्रा की क्या तैयारी की जाए, कैसे क्या किया जाए। खबर उत्तराखंड पहुंचती है। पूर्णानंद तिवारी और सब भक्तों के ऊपर जैसे लगता है मानो पहाड़ टूट पड़ा हो। सभी भक्त वहां से दौड़ पड़ते हैं, पूर्णानंद तिवारी जी भी वहां से आते हैं। यहां लाखों की भीड़ रहती है। शाम का समय होने वाला था। पूर्णानंद तिवारी जी जब आते हैं तो लोग भीड़ से रास्ता निकालते हैं, खोजते हैं और ऐसे देखते हैं लोग कि भाई देखें कौन ऐसा महान व्यक्ति है कि जिसका इंतजार हो रहा है बाबा महाराज को कंधा देने के लिए। पूर्णानंद तिवारी आते हैं, बाबा महाराज से लिपट के रोते हैं, चिल्लाते हैं, चारों तरफ मातम का माहौल होता है। सबके पिता चले गए। हालांकि ये हमारे आपके ऐसे विचार हैं कि वो चले गए, कहीं नहीं चले गए, वो सबके बीच में हैं, आज भी हैं हमारे प्रभु, हमारे साथ हैं। हम बात करते हैं तो हमारे साथ रहते हैं, आप बात करते हैं तो आपके साथ रहते हैं, वो तो सब जगह आपके साथ हैं। आप सच्चे मन से याद करिए। और इस तरीके से फिर उनकी अंतिम यात्रा निकाली गई। पूर्णानंद तिवारी जी ने कंधा दिया, वृंदावन में उनकी समाधि स्थापित की गई और उन्होंने एक अपनी मानव देह लीला का समापन किया। देवरहा बाबा ने कई बार इस बात को कहा, और चूंकि देवरहा बाबा की तो उम्र का किसी को नहीं पता, देवरहा बाबा तो जैसा कहा जाता है कि उन्होंने महाभारत काल को भी देखा और वर्तमान जो 19वीं शताब्दी और 20वीं शताब्दी उसको भी उन्होंने देखा। तो देवरहा बाबा ने कई बार कहा कि neeb karori baba महाराज जी इस प्रकार की मानव देह लीलाएं वो कई बार वो कर चुके हैं और कई बार करेंगे। तो हमारे प्रभु कहीं नहीं गए, हम सबके बीच में हैं। और आप भरोसा रखें, आपकी हर समस्या, आपकी हर पीड़ा का निदान भगवान के चरणों में है, प्रभु के चरणों में है। बस आप सच्चे मन से उनको पुकारिए, उनके लायक बनिए और फिर देखिए प्रभु आपकी पीड़ा को पलक झपकते कैसे हर लेते हैं। तो हमने आपको इन समस्त छोटे-छोटे भागों में लेकर के बाबा महाराज की जो मानव देह लीला थी वो जन्म से लेकर के और आज वृंदावन धाम में जब प्रभु अपनी जो है परम यात्रा पर निकल पड़े, अपनी जो है अचेतन यात्रा पर निकल निकल चुके हैं, यहां तक हमने आपको बताया। आगे आपके जो वीडियोज हैं उनकी लीलाओं के वो हम आपको देते रहेंगे और परम पूज्य सिद्धि माँ के बारे में भी आपको मैं अब आगे कुछ बताऊंगा। तो आज के इस वीडियो में हम यहीं तक रखेंगे। आपको यह वीडियो कैसा लगा आप इसके बारे में कमेंट बॉक्स में जा करके लिख सकते हैं और हमारे इस चैनल को, बाबा महाराज के चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक करें, शेयर करें अधिक से अधिक, जिससे हमें भी थोड़ी ताकत मिले और दूनी ताकत से हम बाबा महाराज की सेवा में इसी तरीके से तल्लीन बने रहें और आपके समक्ष अच्छी अच्छी लीलाएं लेकर आते रहें। इन्हीं शब्दों के साथ बोलो बाबा महाराज की जय, परम पूज्य सिद्धि माँ की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय।